हलो दोस्तों जीत एक अन्मी टूफरीशन में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DRDO द्वारा निकाली गई साइंटिस्ट वी रिक्विट्मेंट 2020 से जुड़ी सारी डिटेल्स के वारे में जिया दोस्तों 180 प्लस वैकेंशी जिसमें आई है तो आएए जानते हैं और कौन-कौन से डिटेल्स हैं जो की आपको जानना चाहिए वे लिए आपको सिंपल Google पर आना होगा Chrome से आप आ सकते हैं या कोई भी ब्राऊजर से आ सकते हैं यहाँ पर आपको सर्च करना है सरकारी रिजल्ट सरकारी result जैसे ही search करेंगे दोस्तो आप इसके official websites पे चले जाएंगे यहाँ पे आपको बहुत सारा चीज दिख जाएगा तो यहाँ पे जैसे नीचे scroll करके आएंगे तो result है admit card है और latest job में आपको एक जगा दिखेगा DRDO third numbers पे ठीक है तो यहाँ पे जैसे ही आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखा देगा कि post name क्या हुआ है इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ आपको देखने में visibility होगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको मैं desktop कर देता हूँ mode desktop mode करते हैं यह बड़ा बड़ा दिखने लगा अब यहाँ पे समझ सकते हैं कि DRDO scientist B online form 2020 post name यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तो इसका जो post date है वो आपका 23 मैं को ही आया था लेकिन अभी start नहीं हुआ है form भराना तो यहाँ पे आप नीचे देख सकते है recruitment and assistant centers RAC invited to online application recruitment form for the post of scientist grade B vac consists 2020 के लिए those candidates आप जो भी interested हैं इसके लिए आप apply कर सकते हैं तो आगे बात करते हैं यहाँ पे नीचे scroll करके जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा details दिख जाता है जैसे यहाँ पे DRDO recruitment 2020 online form लिखा हुआ है तो advertisement number 137 short details notifications दिया हुआ है important dates की बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं application जो begin होने का date है वो 29 से मई 2020 से है यानि की 29 से ठीक है ना last date जो इसका 10-7-2020 साम 5 बिल तक होगा और exam पे पे कर सकते हैं वो आपका है साथ जुलाई जुलाई तक है न ठीक है न exam date notifications जल्दी आ जाएंगे notifications admit card का भी available कब होगा जल्दी आ जाएगा बात करेंगे तो general OBC fee mode की बात करेंगे तो general OBCWS वालों के लिए 100 उपीज लग रहे हैं वही SCST और PS candidate साथ ही साथ all categories of females कोई पैसे नहीं दिया जाएगा ठीक है आगे जैसे ही आते हैं यहाँ पे payment mode की बात करते हैं तो payment mode वही है आप debit card से credit card से net banking माधियम से ही सिर्फ payment कर सकते हैं age limit की बात करें दोस्तों जो की 10 जुलाई 2020 तक होगा minimum कोई नहीं दिया हुआ है maximum की बात करते हैं तो DRDO के लिए 28 साल है और maximum ADA के लिए 30 साल है age relaxation भी rule के according दिया जाएगा टोटल पोस्ट की बात करें तो 185 पोस्ट है जिसमें scientist भी DRDO department के लिए 166 है और ADA के लिए 18 पोस्ट है अब मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ DRDO वेकैंसल डेटेल्स में तो यहाँ से देख सकते हैं पोस्ट नेम आपको दिख जाएगा स्क्री eligibility आपको bachelor degree past होना चाहिए electronic communication engineering में with first division marks होना चाहिए और gate exam बिलकुल pass होना चाहिए आगे बात करते हैं mechanical engineering के लिए वही 35 post total दिये गए हैं और इसमें भी bachelor degree mechanical engineering में पास होना चाहिए first division से और gate exam qualified रों से computer science के लिए 31 post है जिसमें bachelor degrees पास होना चाहिए computer science से टेकनोलोजी से या engineering से और first division से और साथी साथ gate exam पास्ट होना चाहिए वही बात करते है electrical department के लिए भी 12 आया है जिसमें bachelor degrees electrical engineering में चाहिए first division पास होना चाहिए और साथी gate exam भी पास्ट होना चाहिए material science and engineering में जो आया हैं दोस्तों 10 vacancies आया है इसमें भी bachelor degrees engineering होना चाहिए metallurgical with first division marks होना चाहिए और साथी साथ gate पास्ट होना चाहिए और भी subject जैसे के physics के लिए art post है master degrees में खोज रहा है first division से physics में और gate पास्ट होना चाहिए chemistry के लिए साथ है master degrees से chemistry में first division से और gate पास्ट होना चाहिए तो यह DRDO के बारे में दिया गया और भी post है यहाँ पे जैसे के chemical engineering है दोस्तों aeronautical engineering के लिए 4 post है उसमें bachelor degree चाहिए aeronautical engineering में first division के पास होना चाहिए साथ ही साथ gate exam भी past होना चाहिए mathematics के लिए भी आया है दोस्तों mathematics के लिए 4 post है civil engineering के लिए 3 post है psychology के लिए 10 post है यह सब के लिए भी master degree चाहिए psychology with net exam qualified होना चाहिए उसी तरह से ADA vacancy details में आप देख सकते electronic and communication engineering में 4 post है और eligibility bachelor degrees electronics communications with first division marks होना चाहिए इसमें get past होना चाहिए दोस्तों तो यहाँ पे आगे देखते है mechanical engineering में 8 post है ADA departments में और वही bachelor degree mechanical engineering में पास्ट होना चाहिए first division से और get exam पास्ट होना चाहिए eligibility सेम चीज दिया हुआ है जैसे उसमें दिया हुआ था DRDO के लिए सेम यहाँ पे भी आपको aeronautical के लिए computer science engineering के लिए दिया हुआ है आप यहाँ पे थोड़ा instruction दिया हो कि कैसे आप form को भर सकते हैं तो इसके बारे में मैं बता देता हूँ थोड़ा सा थोड़ा सा बताते हैं जैसे कि यहाँ पे आप नीचे जैसे आएंगे ना तो application online लिखा हुए apply online जिसमें link activate अभी नहीं होगा 29-5-2020 से हो जाएगा और यहाँ पे पहले form भरने से पहले DRDO या ADA का notifications डाउनलोड कर लेना है और अगर official website की एक बार चक्कर लगाते हैं तो official website पर जैसे क्लिक करेंगे तो इसको official website पर आजाएंगे recruitment assessment centers DRDO Ministry of Defense Delhi India पर आजाएंगे यहाँ पे जैसे ही आएंगे दोस्तो 29 के बाद आईएगा तो यहाँ पे आपको advertisement के साथ साथ नीचे आपको जैसे ही आएंगे तो links वगेरा मिल जाएगा यहाँ से आप भार सकते हैं तो यह थी खास cover एक important सुचना जो की मैंने आपको दे दिय है उमीद है या वीडियो आपके लिए informative रहेगा तो इस वीडियो को like किजिए अपने दोस्तों के साथ share कर देजिए ताकि उन्हें भी पता चल जाए और वो form भर सके चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए good bye take care thanks lot bye bye